So guys, हर एक या दो महिने में, कोई नो कोई cloud gaming application launch होता ही है किसी में आपको free play time मिलता है, तो किसी में आपको premium subscription लेना पड़ता है जो की paid होता है, और आप तक तो आपने almost सारे cloud gaming application ट्राइक करी लिया होंगे जिन में आपको वही normal 15-30 मेंट तक का free play time मिला ही होगा बट guys, आज मैं आपको एक ऐसा cloud gaming application बदाने वाला हूँ जिसमें आप लोग GTA 5, Pale World, Forza Horizon 5, RDR2 और Resident Evil जैसे काफी बड़े-बड़े ट्रपले PC गेम्स अपने mobile phone में बिलकुल free में खिल सकती हो वो भी unlimited time तक और साथ ही इस application में आपको कोई भी ads watch करने की जरूरत नहीं पड़ेगी आप जैसे ही किसी भी game को start करोगे तो बस single click में आपका game तुरंत start हो जाएगा तो guys, आज की वीडियो बहुत ही जादा interesting होने वाली है क्योंकि आज मैं आपको जो secret application बताने वाला हूँ वो application शायद ही आप लोगों को अभी तक किसी ने बताया होगा तो भाई, वीडियो को पूरा जरूर से दिख लेना जिससे आपकी कोई भी information मिस ना हो So, hello guys, कैसे हैं आपस वीडियो? मैं हूँ Mr. Eagle, तो अब करते हैं वीडियो को start So, basically यह काफी popular platform है जो कि अभी इंडिया में available नहीं है बट कुछ ऐसी tricks हैं जिनके जरीया आप इंडिया में भी इस platform को यूज कर सकते हो और मज़े से free gameplay भी कर सकते हो और साथ ही guys, इस application में तो सबसे अच्छी बात है वो है कि इस application में आपको कोई भी Chinese नमर से login करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि इस application में आपको phone नमर से login करने का कोई option ही नहीं मिलेगा यहाँ पर आप सीधे अपने किसी भी email से login कर सकते हो और साथ ही guys, अब तक आप लोगों ने जितने भी cloud gaming applications ट्राइ किये होंगी उनमें आपको 15 से 30 मिनट तक का free play time मिला ही होगा और किसी किसी Chinese application में तो आपको maximum 1 hour तक का free play time मिला होगा लेकिन guys, इस platform में ऐसा नहीं है यहाँ आप लोग daily free में unlimited time तक gameplay कर सकते हो वो भी बिना किसी ads को watch किये बस यहाँ पर आपको जो दिक्कत आ सकती है वो आ सकती है slow internet connection की बज़े से क्योंकि इस platform को use करने के लिए आपको VPN लगाना पड़ेगा तब ही आप free में gameplay कर पाएंगी और आप लोगों को तो पता ही होगा कि जब भी हम किसी भी VPN को किसी server से connect करते है तो हमारी internet speed थोड़ी कम हो जाती है और साथ ही guys आप जब भी किसी भी game को start करोगे तो भाई click करते ही आपका game तुरंद start हो जाएगा और आप लोग मजे से अपना कोई भी favorite PC game खेल पाएंगे अब guys PC games को आपके phone में play करने के लिए बस आपको यह तीम चीज़ों की जरूरी पड़ेगी फर्स नंबर पर एक high speed internet क्योंकि बिना अच्छे internet के आपका game रुक रुक कर चलेगा नंबर टू पर ये VPN जो की आपके game को server से connect करने में मदद करेगा और थर्ड नंबर पर ये application जो की है Nvidia GeForce Now जो की अभी के time पर इंडिया में available नहीं है बट कुछ ऐसी secret tricks हैं जिनके जरीया आप इस application को चला सकते हो और free में game play कर सकते हो और साथ ही guys इस application में एक basic subscription होता है जो की सभी users के लिए बिलकुल free होता है so guys इस application का download link में ने comment section में दे रखा है वहाँ से जाकर simply आपको इस application को download कर लेना है download करने के बाद आपको इस application को install करके open कर लेना है and open करने के बाद आपको get in का option देखने को मिलेगा जिस पे आपको click कर देना है and click करने के बाद आपको कुछ इस tab से page देखने को मिलेगा जहाँ पर आपको लिखा हुए मिलेगा show provider for other reasons तो इस पे आपको click कर देना है and click करने के बाद आपको geforce now के काफी सारे providers मिल जाएंगे अगर easy way में बताऊं तो Nvidia geforce now 200 plus countries में available है and हर country में geforce now को को ये company हैंडल करती है जैसे इंडिया में news आई थी के geforce now के networks and servers को Geo या ATL हैंडल करेगी तो अगर Nvidia geforce now इंडिया में launch होता तो हम लोगों को ATL या फिर Geo के account से ही geforce now को use करना परता बिल्कुल इसी तरीके से आप अपनी screen को पर जितने भी providers देख रहे हैं वो सारे अलग-लग countries के providers हैं जिन मेंसे आप अपने हिसाब से अपना कोई सा भी providers select कर सकते हो मेरा जो personal favorite है वो है gfn.am क्योंकि ये provider इंडिया के बिल्कुल नजदीक है तो इसलिए ये provider आपको बाकी सारे providers से और भी अच्छा explain दे सकता है तो इसमेंसे आपको gfn.am पर क्लिक कर देना है एंड क्लिक करने के बाद आपको login का option देखने को मिलेगा जहां पर आपको अपने किसी भी Google account से login कर लेना है एंड login करने के बाद आपको अपनी date of birth डाल देनी है और सारे terms and conditions को tick कर देना है तो ये सभी steps follow करने के बाद आपका easily login हो जाएगा अब guys सवाल उठता है क्या आपका login तो हो गया पर आप अप games को कैसे खेल सकते हो तो guys games को खेलने के लिए मैंने आपको जो VPN डाउनलोड कराए था उसी के जरीया आप game खेल पाएंगे क्योंकि बिना VPN connect करें अगर आप game खेलने का try करेंगे तो आपका game नहीं चलेगा क्योंकि GeForce Now अभी इंडिया में available नहीं है इसलिए VPN लगाना कमपल सरी है तो games को खेलने के लिए आपने जो VPN डाउनलोड किया था उसको आपको open करके connect कर लेना है और आपको Nvidia GeForce Now के application को open कर लेना है open करने के बाद आपको यहाँ पर बहुत सारे free to play games निल जाएंगे जिसने आपको से sign up करना है और कुछ भी purchase नहीं करना कि इसने high and triple a PC games खेलने के लिए आपको game accounts चाहिए चाहे वो Steam account हो Epic Games account हो या आपको Microsoft account हो सब में आपको account चाहिए होता है तो इसी problem को solve करने के लिए बहुत सारे gamers एक साथ आई और इसका solution निकाला जो कि था Discord पर account sharing जहां पर आपको अलगलग games के लिए अलगलग Steam and Epic account मिलेंगे जिनके अंदर आपको वो games मिलेंगे जो कि actual में purchased है यानि कि उस game को किसी न किसी बंदे ने purchase किया हुआ है और वो बंदा भी उस Discord server में है तो इसी तरीके से कई लोग अपने accounts को share करते हैं जिससे उन लोगों की help हो पाई जो कि games को purchase नहीं कर पाते हैं तो इसी तरीके के कई सारे Discord server हैं जिनको आप join कर सकते हैं और account के ID password ले सकते हैं जिसमें से एक best Discord server है जिसमें 22,000 से जादा members हैं एंड उस Discord server का link मैं description में दे दूँगा वहाँ से जाकर आप लोग join कर सकते हों और जो भी game आप खेलना चाते हैं उसे आप search कर सकते हैं जैसे मैंने यहाँ पर search किया For the Horizon 5 और Watch Dogs 2 और यहाँ पर किसी genuine बंदे ने अपना Epic Games या Steam account की details दी हो ही हैं जिसे मैं use कर सकता हूँ या किसी दूसरे बंदे को भी share कर सकता हूँ तो इस तरीके से आप इस platform को use कर सकते हो और मसे से free game खेल सकते हो So guys इस वीडियो में बस इतना ही अगर आपको यह वीडियो थोड़ी सी भी helpful लगी हो तो please इस वीडियो के एक like टर के channel को subscribe कर देना